नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे Human Female Reproductive System को। तो देखिए, जो Female Reproductive System है ह्यूमंस के अंदर, उसके अंदर आती है एक पेयर ovaries, यानी कि टोटल दो होंगी, और उसके बाद आती है एसेसरी डक्ट्स। एसेसरी डक्ट्स के तौर पर यहाँ पर हमें देखने को मिलेगी Oviducts, जिसको fallopiantube भी कहते हैं, uterus जिसको Womb भी कहते हैं, uterus जिसको Womb भी कहते हैं, जिसमें नाइन मंथ्स के लिए बच्चा जो है डेवलप होता है, Cervix, उसके बाद vagina, then उसके बाद में नंबर थर्ड पे आता है external genitalia, जिसको vulva कहते हैं, और लास्ट में मैमरी ग्लैंड, जो कि एसेसरी सेक्स ऑर्गन के तौर पर, चाइल्ड केयर के तौर पर इस्तेमाल होता है। तो एक एक करके इन सभी को देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो अलग अलग नॉर्मली जो इनके फंक्शन है छोटे तौर पर, तो ovaries जो है हमारी, ये क्या करती हैं भाई, सीधी बात करें तो गैमीटोजेनेसिस, Female Reproductive ऑर्गन है तो जाहिर सी बात है फीमेल गैमीट ओवा ये बनाएंगी, ठीक। साथ में जो है इसका फंक्शन आता है ओवुलेशन, यानी कि ओवा बनाना है और साथ में उसको, जैसे ये ओवरी है यहाँ पर, ये हम पढ़ेंगे ये क्या है, ये ओवरी है, तो ये क्या करेगी, ओवा बनाएगी, और ओवा बना के ये जब बाहर निकालती है तो ये ओवा जो है यहाँ से अंदर इस fallopiantube के अंदर, अभी पढ़ेंगे हम, उसमें जाता है। तो ओवा निकालने की जो प्रोसेस है उसको ओवुलेशन बोलते हैं, जो कि ओवरी करती है। एसेसरी डक्ट्स के तौर पर हम देखते हैं तो यहाँ पर आती है हमारी fallopiantube. तो fallopiantube का जो मेन फंक्शन आ जाता है वो फर्टिलाइजेशन। भाई डक्ट का काम होता है गैमीट को लेके जाना अपने सही जगह पर, लेकिन उसके अलावा भी कुछ मेन फंक्शन है। फर्टिलाइजेशन की जो साइट है, अभी इन सबको डिटेल में हम पढ़ेंगे, अब जस्ट एक ओवरव्यू हम यहाँ पर ले रहे हैं इसका। Uterus की बात करते हैं तो uterus में क्या होती है भाई, प्रेगनेंसी, ठीक है, जो प्रेगनेंसी होती है वहां पर नाइन मंथ्स के लिए जो है यहाँ पर uterus में बच्चा डेवलप होता है, पीरियड होता है गेस्टेशन पीरियड, ठीक है। तो गेस्टेशन का जो पीरियड है नाइन मंथ्स का वो uterus में है। Cervix जो है, Cervix जो है हम पढ़ेंगे अभी यहाँ पर, ये रिप्रोडक्टिव सिस्टम का डायग्राम बना हुआ है, तो ये वाला जो एरिया है वो Cervix कहलाता है। तो Cervix और vagina, ठीक है, यहाँ पर यहाँ से होते हुए बच्चा जो है बाहर निकलता है, यानी कि चाइल्ड बर्थ। सीधा अगर मैं लिखूं तो चाइल्ड बर्थ इसका काम हो जाएगा। और इंक्लूडिंग vulva, vulva का जो मेन फंक्शन है वहाँ पर एक तो पॉपुलेशन हो जाता है साथ में इसके vagina के साथ में मिलके, और Cervix, vagina और external genitalia मिलके यहाँ से इस पाथ से होते हुए, इस रास्ते से होते बच्चा बाहर आता है। तो चाइल्ड बर्थ, इन तीनों का अगर यहाँ पर फंक्शन जोड़ने की कोशिश करें तो चाइल्ड बर्थ हो जाएगा। और लास्ट में mammary glands को अगर हम इस सिस्टम के अंदर रखते हैं, Female Reproductive System के अंदर, तो चाइल्ड केयर इसका फंक्शन हो जाएगा। इसलिए NCERT में साफ-साफ लिखा है कि Female Reproductive System का जो फंक्शन है वो गैमेटोजेनेसिस है, फर्टिलाइजेशन है, प्रेगनेंसी है, चाइल्ड बर्थ है और चाइल्ड केयर है। तो यहाँ पर हमने एक एक पार्ट में इन फंक्शन को डिवाइड किया। अब देखते हैं डिटेल के अंदर कि ovaries क्या है, किस तरीके से यहाँ पर हम इसको डिटेल में पढ़ने की कोशिश करेंगे इसमें, ठीक है, और एक एक करके इन सभी टॉपिक्स को हम देखने की कोशिश करेंगे। तो पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं ओवरी को। तो पहले नंबर पे आती है ovaries. तो ओवरी जो है ह्यूमन फीमेल में primary sex organs, primary sex organs, ठीक है। और Primary sex organ है तो मेन फंक्शन क्या होगा, गैमीट प्रोड्यूस करना। अब Female Reproductive System के अंदर आते हैं तो फीमेल गैमीट ओवा प्रोड्यूस करेंगी। साथ में ऐसा नहीं कि सिर्फ ओवा ही फीमेल गैमीट ही प्रोड्यूस करेंगी, कुछ स्टेरॉइड हार्मोन्स भी ये प्रोड्यूस करती है। स्टेरॉइड हार्मोन्स भी प्रोड्यूस करती है, जैसे टेस्ट, जैसे एस्ट्रोजन, शॉर्ट में लिख रहा हूँ अभी, progesterone, relaxin, steroid hormones produce करती है। स्टेरॉइड हार्मोन्स का मतलब है उत्तेजना पैदा करने के लिए, बॉडी के अंदर जो उत्तेजना पैदा होती है, ठीक है, एक, एक एनर्जी लेवल बढ़ता है, ये स्टेरॉइड्स हार्मोन जो है यहाँ पर ये प्रोड्यूस करती है फीमेल के अंदर, जबकि मेल के अंदर जो स्टेरॉइड हार्मोन थे वो टेस्टिस प्रोड्यूस करती थी। तो Primary sex organ है, इसलिए क्या बोलते हैं, गैमीट प्रोड्यूस करते हैं, इसी वजह से बोलते हैं। इसके अलावा स्टेरॉइड हार्मोन भी ये रिलीज करते हैं। बात करते हैं कि लोकेशन फीमेल बॉडी के अंदर कहाँ पाई जाएंगी। तो देखिए जो फीमेल है, अब हम बात करते हैं यहाँ से कि ये हो गई थाइस, तो ये हो गया इसका, ये जो है लोअर एब्डोमेन वाला एरिया हो गया। जैसे टेस्टिस थी लोअर एब्डोमेन कैविटी से बाहर थी, ये एब्डोमेन कैविटी के अंदर होंगी। जैसे ये, ये निचला एरिया है हमारा एब्डोमेन का, तो उसमें दोनों साइड में, एब्डोमेन कैविटी के दोनों साइड में, ठीक है, तो दोनों साइड में अगर इसको मैं थोड़ा बड़ा करके दिखाऊं तो जैसे ये इस तरीके से है, ये थाइज हुई यहाँ पर, ठीक है, तो ये इस तरीके से यहाँ पर ऐसे ये जो है रहती, जो ये डायग्राम यहाँ बना हुआ है ये एक्चुअल में यहाँ पर रहता है। तो ओवरी कहाँ है, ओवरी एक तो ये रही, एक ये रही, पेयर में होती है, एक ओवरी ये है, एक ओवरी ये है, तो पेयर में, तो कहाँ पर प्रेजेंट है ये, लोअर एब्डोमेन कैविटी में दोनों ओर। तो हम कह सकते हैं either side, either side of lower abdomen cavity अंदर रहते हैं, जबकि टेस्टिस बाहर होती है, ये अंदर है, ठीक। अब देखते हैं शेप एंड साइज।
शेप एंड साइज क्या है इसका, देखिए ये चीज़ें जो है एमसीक्यू में काम आ जाती है, एमसीक्यू यहाँ से बन सकते हैं। तो शेप जो है इसकी ओवल होती है, यहाँ पे दिख ही रहा है आपको ओवल शेप बना रखी है, ओवल है, ठीक है। इसमें क्या होती है, जो विड्थ है वो 1.5 सेंटीमीटर और जो लेंथ है वो 3 से 4 सेंटीमीटर जो है यहाँ पे इसकी लेंथ होती है। तो शेप एंड साइज लोकेशन की बात की हमने। अभी देखते हैं इसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं कि स्ट्रक्चर के अंदर क्या आता है। अब जो ये ओवरी है, ये देखिए ओवरी कहाँ है, यहाँ पर है, ठीक। अब ओवरी को अगर हम देखते हैं, ये वाला जो है ये, ये एक ओवरी है, एक ओवरी है। अब यहाँ पर आप देखते हैं कि ये, ये वाला जो एरिया है, ये वाला, ये पूरा का पूरा ये ट्रायंगल शेप में, इसको uterus कहते हैं। तो uterus से देखिए ये लिगामेंट के थ्रू क्या है, ये जुड़ी हुई है, एक तो यहाँ पे जुड़ी हुई है। दूसरी बात, अगर आप मानिए कि एक ह्यूमन फीमेल है, अगर ऐसे आप लेटा के अगर देखते हैं तो बॉडी लोअर एब्डोमेन ऐसे लेटी हुई शेप में है, तो जो लोअर एब्डोमेन है उसके ऊपर एक तरह से जैसे मान लीजिए ये जो है ये ओवरी है, तो वो उसके ऊपर ऐसे है, पैरेलल शेप में है, और यहाँ पर इस ब्लैक पोर्शन को आप लिगामेंट मान लीजिए, तो इस लिगामेंट से ये जुड़ी हुई है ऐसे, एक तो इस पे लोअर एब्डोमेन पे ऐसे जुड़ी हुई है, साथ में जो uterus है, uterus है यहाँ पर भी इन लिगामेंट से ये आपस में इससे पीछे की साइड में यहाँ पर जुड़ी हुई रहती है। तो कनेक्टेड, तो हम लिख सकते हैं कि ओवरी क्या है, connected by abdominal wall and uterus by ligament. Structure की बात करते हैं तो जैसे ओवरी है, इसको हम अगर हम कट करके देखें, अगर इसको कट करके देखें तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे इसको, ये ओवरी को हमने कट कर लिया, इसको कट कर लिया, तो कट करने के बाद में हमें दिखाई देता है कि इसके ऊपर एक थिन कवरिंग दिखाई देती है, जिसको हम क्या बोलते हैं भाई, पतली सी है थिन एपिथेलियम, एपिथेलियम इसको कहेंगे, जो बाहर की तरफ, जैसे एपिडर्मिस बोलते हैं बार बार, ऐसे एपिथेलियम है ऊपर स्किन की तरह। उसके बाद में अंदर का जो एरिया है उसको बोलते हैं, इस अंदर वाले एरिया को स्ट्रोमा, और ये स्ट्रोमा जो है ये दो पार्ट में डिवाइड रहता है। अब ये जो स्ट्रोमा है ये दो पार्ट में डिवाइड रहता है, एक तो बाहर वाला मैं लिख देता हूं पेरीफेरल कोर्टेक्स और अंदर वाला इनर मेड्यूला। मतलब यहां पर जो ये पूरा पूरा स्ट्रोमा है, यहां पर अगर मैं इसको ऐसे लाइन अगर मैं डालता हूं तो किनारे वाला जो एरिया है ये स्ट्रोमा होता है, ओवरियन स्ट्रोमा, और ये हो जाएगा मेड्यूला, अंदर वाला पोर्शन। जैसे एक तालाब होता है, तालाब में किनारे पर क्या रहता है, पानी कम होता है, गहराई कम होती है, तो उसको आप मान लीजिए स्ट्रोमा, सॉरी कॉर्टेक्स, और अंदर वाला जो एरिया है वो जो तालाब के जैसे अंदर वाला जो गहरा एरिया होता है, पानी जहाँ पर ज़्यादा होता है, वो हो गया मेडुला। इस कॉर्टेक्स वाले एरिया में क्या रहती है हमारी जो फॉलिकल्स डेवलप होते हैं, यानी कि एक तरह से कहें कि वो प्रोसेस होती है जिसके थ्रू आगे चल के ओवा बनता है। जो ओवम बनता है वो इस मेनली इस कॉर्टेक्स पार्ट के अंदर बनता है। इसके अलावा यहाँ पर ओवरी के अंदर भाई इसको लिविंग टिश्यू है तो उसको न्यूट्रिशन चाहिएगा, ब्लड वेसल्स, नर्व्स वगैरह, आर्टरीज वगैरह, वेन्स वगैरह, ये सब यहाँ पर नर्व्स वगैरह आती रहती है इसको सप्लाई करने के लिए। ठीक है, तो हमने क्या कहा कि जो ओवरी है, ओवरी का अगर स्ट्रक्चर कट करते हैं तो ऊपर की तरफ एक कवरिंग दिखाई देती है जिसको हम बोलते हैं एपिथेलियम, और अंदर का जो एरिया उसको स्ट्रोमा बोलते हैं। स्ट्रोमा में किनारे वाला पोर्शन हमारा कॉर्टेक्स और बीच वाला मेडुला हो। तो ये था हमारा ओवरी के बारे में, ये थी यहाँ पर ओवरी। अभी हम बात करते हैं अगला नंबर पार्ट जो हमारी एसेसरी डक्ट आती है, जिसमें हम पहले नंबर पे fallopiantube जो कि यहाँ से लेके और यहाँ तक ये शुरू हो रही है, इसकी बात करते हैं। देखिए Female Reproductive system में जो नेक्स्ट पार्ट अपना आता है वो है एसेसरी डक्ट्स, और एसेसरी डक्ट में जो पहली डक्ट है अपनी वो है Oviducts या बोलते हैं fallopiantube. इस डायग्राम में देखें तो यहाँ से लेके ये इस एरिया तक जो हमारा स्ट्रक्चर है, यहाँ से यहाँ तक, इसको हम क्या कहते हैं, fallopiantube इसको कहते हैं। ठीक है, जो क्या करती है आप देखते हैं यहाँ सर इसे जो ओवरी है, इस ओवरी को यहाँ से जाते हुए इस uterus, ये जो है ये uterus है, इस uterus से क्या करती है, कनेक्ट करती है। तो हम कहते हैं, कह सकते हैं कि जो ओविडक्ट है fallopiantube, ये क्या करती है, ये connect, connects the ovaries to the uterus, uterus से कनेक्ट करती है। देखो एक ये रही यहाँ पे और एक ये रही ओवरी, ऐसी एक fallopiantube यहाँ है, एक fallopiantube यहाँ, जैसे एक पेयर ओवरी का है, ऐसे ही एक पेयर fallopiantube का है। इधर से इसको कनेक्ट कर दिया यहाँ से, इस इधर से इस ओवरी को इसने इधर से कनेक्ट कर दिया। ठीक, दूसरी बात देखते हैं इसकी जो लेंथ है fallopiantube की, जो ह्यूमन फीमेल में जो लेंथ है एक एवरेज, वो 10 से 12 सेंटीमीटर तक होती है। यानी यहाँ से इसकी लंबाई अगर नापते हैं यहाँ से यहाँ तक, तो ये 10 से 12 सेंटीमीटर इधर और 10 से 12 सेंटीमीटर इधर वाली होती है। ठीक है, अब जो है इसके जो fallopiantube है इसके तीन पार्ट में डिवाइड होती है ये fallopiantube. पहला पार्ट आता है इसका इनफंडिबुलम, इनफंडिबुलम पहला पार्ट है इनफंडिबुलम। दूसरा पार्ट है एम्प्यूला, बिल्कुल सही सुना, एम्प्यूला वही वाइड पोर्शन वाला, जहां पे भी वर्ड आएगा एम्प्यूला मतलब वो चौड़ा पोर्शन होगा। और आखिरी पार्ट है इस्मस।
यहां पर अगर देखें तो यहां पर हमें दिखाई देगा, ये देखिए, ये जो है इन्फंडिबुलम, ये वाला ऐसे कोनिकल, कोनिकल फ्लास्क जैसे शेप का जो है ये वाला जो पोर्शन है ये फ्लास्क जैसा, यानी कि ये कैसा है, ये कोनिकल शेप का है, फ्लास्क शेप का है। कोनिकल तो इसकी शेप है, देख रहे होंगे कोनिकल शेप है, ठीक है। और इस fallopiantube में ये वाला पोर्शन इन्फंडिबुलम है, ये बीच वाला जो पोर्शन है ये एम्पुला है, और सबसे uterus के सबसे पास में इसमें से ये तीसरा। तो मैं लिखता हूँ वन टू और थ्री, वन टू और थ्री। तो एम्पुला जो है, ये जो इन्फंडिबुलम है, ये बिल्कुल किसके पास में है, ओवरी के पास में। हम तो, तो इसलिए क्या लिखते हैं इसको, प्रॉक्सिमल पार्ट है ये, प्रॉक्सिमल, प्रॉक्सी, प्रॉक्सिमल पार्ट है ये। प्रॉक्सिमल पार्ट का मतलब है सबसे पास, और किसके आ, उसमें कंटेंट में दे रहे हैं, ओवरी के सबसे पास में। तो प्रॉक्सिमल मतलब पास में और डिस्टल मतलब दूर। तो हम बोलेंगे प्रॉक्सिमल पार्ट है मतलब क्या है, ये एक very close to ovary, ovary के सबसे पास में होता है ये वाला पार्ट। और ये फ्लास्क शेप का और बिल्कुल किनारे पर, देखिए इसका जो फ्री एंड है, यहां से मिटा देता हूं पूरा, यहां से जो फ्री एंड है इसका, इस पे क्या है, यहाँ पे फिंगर जैसी प्रोजेक्शन पाई जाती है, जिनको हम क्या बोलते हैं, फिम्ब्री। ये कैसी है, ये क्या है, फिम्ब्री, फिम्ब्री। फिम्ब्री कैसी है, finger like projection, finger like projections. Projections मतलब उभार, बाहर को निकली हुई, ये है। काम क्या करती है ये, देखिए यहां पर ओवरी जो है, ओवरी क्या करेगी, ओवुलेशन। ओवुलेशन मतलब ओवा इसने बाहर निकाला, इस कैविटी में बाहर निकाला, और यहां से ये इसको रिसीव करेगी। कैसे, देखिए ये जो आप इसको ऐसे मान लीजिए, यानी कि ये पूरी fallopiantube यहां से ये वाला पोर्शन जो है आप ये मानिए, और आगे का जो है ये वाला पोर्शन आप ये उंगलियां जो है ऐसे मान लीजिए। तो ये इस तरह का, ये ट्यूब की तरह। तो आगे की तरफ तो फिंगर जैसी प्रोजेक्शन है, फिम्ब्री है, और बीच में क्या होता है, यहाँ पर बीच में एक छेद होता है। छेद क्या, एक पाइप की तरह ही तो है, सेक्शन कट करते हैं तो ये पाइप की तरह जा रहा है, तो पाइप का जो होल है, होल इसको बोलते हैं एब्डोमिनल, एब्डोमिनल ओस्टियम, ठीक है। तो ये वाला जो है ये यहां पर इस तरीके से ये पोर है, होल है। यहां से क्या करेगा, जैसे ये ओवरी ने ओवम रिलीज किया, तो ओवम जो रिलीज हुआ है उसको क्या करता है ये इस तरीके से आपस में ये क्या करेगा, इसको कैच करेगा, कलेक्ट करेगा। तो ऐसे ओवम को कलेक्ट करेगा, कलेक्ट करके अंदर आ जाएगा यहाँ से, और यहाँ से इसमें से होता हुआ ये uterus तक पहुंचेगा। कौन, ओवम। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर अगला पाप, इसका अगर फंक्शन लिखूं यहाँ पर, तो क्या करता है ये कि हम बोलेंगे कि फिम्ब्री पाई जाती है, ठीक है, at the free edges of infundibulum, और क्या करती है ये, कलेक्ट Ovum after ovulation. Ovulation मतलब जब ओवम निकलता है ओवरी से, उस प्रोसेस को ओवुलेशन कहते हैं। ठीक है, तो यहां तक आ गए हम। तो ये वाला पोर्शन हमारा कौन सा था, पॉज करके आप लिख सकते हैं इसको। तो ये वाला पोर्शन जो था हमारा, ये था एम्पुला, ओ इन्फंडिबुलम। अभी बात करते हैं एम्पुला की। तो एम्पुला क्या है, देखिए यहां से हमने ऐसे बनाया था, ये ऐसे, ठीक है, ये ऐसे था, ओवरी थी। तो यहां पर देखा जाए तो ऐसे, तो ये वाला जो पोर्शन है, सबसे चौड़ा पोर्शन जो है fallopiantube का, इधर देख सकते हैं बिल्कुल सटीक बना हुआ है। ये सबसे, ये वाला पोर्शन इन्फंडिबुलम था, ये वाला जो पोर्शन है ये एम्पुला है, और ये वाला इसमस है। ठीक, तो सबसे जो वाइडर पोर्शन है, ठीक है, ये widest portion of fallopian tube, और यहीं पर क्या होती है, फर्टिलाइजेशन होता है। तो ये क्या है, साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन की क्या है, साइट है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर यानी कि ओवम जब यहाँ पर आता है और इस मीटिंग के बाद में स्पर्म आते हैं, कुछ इधर आते हैं तो कुछ इधर चले जाते हैं। उनमें से जो सबसे पहले आएगा जो फर्टिलाइजेशन होगा, अगर इस एरिया में आके स्पर्म और ओवा मिलते हैं तब ही फर्टिलाइजेशन होगा, अदरवाइज फर्टिलाइजेशन नहीं हो सकता। तो ये एक तरह से यही है मेन, मेन जो एरिया है फर्टिलाइजेशन होने का, मेल से फीमेल मिलके बच्चा पैदा करने का, वो यही एरिया है, यहीं पर फर्टिलाइजेशन होगा, अदरवाइज प्रेगनेंसी नहीं हो सकती। ठीक है, यही वाला एरिया यहाँ पर मिले, यहाँ पर मिले, कोई मतलब नहीं, यहीं पर मिलना पड़ेगा। उसके बाद है इसमस। इसमस जो है सबसे नैरो पोर्शन है, ठीक है, सबसे नैरो, सबसे पतला पोर्शन है, जो कि किसके सबसे पास है, जैसे इन्फंडिबुलम ओवरी के सबसे पास था, ऐसे ही इसमस uterus के सबसे पास है। तो हम कह सकते हैं it connects with the, connected with the uterus. तो ये थी हमारी जो थी second portion oviducts, fallopian tube. अब हम बात करते हैं नंबर तीन इस uterus की, जो दोनों fallopiantube, ये राइट वाली लेफ्ट वाली जो खुलती है आके, वो इस सिंगल uterus में खुलती है। तो इसको पढ़ते हैं। सेकंड एसेसरी डक्ट के रूप में आता है अपना uterus, जिसको Womb भी बोलते हैं। इस डायग्राम में अगर हम देखते हैं तो ये आपको ये ट्राइंगल शेप का जो एक ऑर्गन दिखाई दे रहा है, ये वाला, ये पूरा क्या है, uterus है। इसमें ऊपर का जो पोर्शन है वो वाइड है, जिसको क्या बोलते हैं, uterus जो है ऊपर का जो पोर्शन है इसको बोलते हैं यूट्रिन फंडस, ठीक है, यानी कि बॉडी ऑफ uterus. और नीचे का जो है वो uterus का एरिया वो नैरो है, जिसको बोलते हैं Cervix, ठीक है। तो uterus का ऊपर का एरिया चौड़ा है, वाइड है, जिसको यूट्रिन फंडस, uterus की बॉडी, और नीचे से ये नैरो होता चला जाता है जहां पर शुरू होता है अपना Cervix, ठीक है। तो देखते हैं, देखिए तो uterus जो है, uterus जहां पर क्या होता है, हमारी दोनों fallopiantube आकर खुली है, यानी कि ओवा चाहे इधर से आए इधर से आए, आएगा uterus के अंदर ही। तो कैसा होता है, अगर शेप इसकी देखते हैं तो शेप होती है इसकी इन्वर्टेड पियर शेप। जो नाशपाती है उसको उल्टा कर दीजिए, इस तरह की इसकी शेप, ठीक है। कैसी होती है नाशपाती, ऊपर से नैरो नीचे से चौड़ी, ये उसको उल्टा रख दो, ये ऊपर से चौड़ा है नीचे से नैरो, ठीक। इन्वर्टेड पियर शेप इसका है जो शेप है। दूसरी बात, मेन फंक्शन क्या है, यहाँ पर नाइन मंथ्स के लिए जो बेबी होता है वहां पर क्या गेस्टेशन पीरियड यहीं पर होता है, गेस्टेशन पीरियड यहीं पर निकलता है नाइन मंथ्स का बच्चे का, यानी कि जो प्रेगनेंसी होती है, इम्प्लांटेशन होता है, वो uterus के ऊपर ही होता है, ठीक है। uterus के ये, ये जो वॉल है यहीं पर ही होगा। इसलिए हम कहते हैं कि जो एम्ब्रियो होगा, जो फर्टिलाइजेशन के बाद में जो फर्टिलाइज्ड एग डिवाइड करता हुआ यानी एम्ब्रियो की फॉर्म में आ जाता है, तो वो जो इम्प्लांट होता है, इम्प्लांट होने के बाद में जो पूरा पूरा फीटस बन जाता है नाइन मंथ्स के बाद में, तो एम्ब्रियो का जो डेवलपमेंट है फीटस के अंदर वो uterus के अंदर ही होता है। अब ये uterus है, ये पूरा का पूरा, ठीक है, इसको अगर उठाएं तो ये कहाँ रखा हुआ है, वही सेम जो एब्डो वो था एब्डोमेन है, उसके ऊपर क्या है, जैसे पूरा पूरा ये स्ट्रक्चर रखा हुआ है, इसमें मेन जो बड़ा एरिया है वो uterus रखा हुआ है, तो उसके ऊपर कैसे सेम वही लिगामेंट के थ्रू, एब्डोमेन वॉल से लिगामेंट के थ्रू जुड़ा हुआ है। मान लीजिए रेड कलर का uterus है तो नीचे ब्लैक कलर का लिगामेंट, तो ये ऐसे ऐसे जुड़ा हुआ है एब्डोमेन वॉल से, ठीक है। तो खड़े हुए जो लेडी है इस तरह से चले तो इस तरह से क्या रहता है, ये अटैच रहता है लिगामेंट के थ्रू लोअर एब्डोमेन के अंदर, ठीक है। अब इसमें भी अगर देखते हैं तो तीन लेयर यहाँ पर हमें मिलती है। जो uterus है, uterus में भी क्या है, तीन लेयर्स हमें यहाँ पर दिखाई देती है। कौन कौन सी है, एक सबसे आउटर मोस्ट जो है, आउटर मोस्ट जिसको बोलते हैं पेरीमेट्रियम। पेरी का मतलब होता है किनारा, तो सबसे आउटर मोस्ट पेरीमेट्रियम, बीच वाली मिडिल myometrium और सबसे लास्ट की इनर और सबसे इंपॉर्टेंट endometrium.
यहां पर देखते हैं सबसे बाहर की जो होगी ये वाली, ये हो जाएगी पेरीमेट्रियम। जो बीच वाली ये होगी वो हो जाएगी myometrium, और सबसे अंदर की जो ये ऐसे कर्व की शेप में ऐसे बना रखी है ये कौन सी है, सबसे इंपॉर्टेंट endometrium. तो सबसे बाहर की है, कोई भी चीज जो सबसे बाहर की होती है वो क्या होती है, वो प्रोटेक्शन का काम करती है, प्रोटेक्शन का काम करेगी। बच्चा जब बढ़ता है, ठीक है, फ्रिक्शन जब आएगा तो फ्रिक्शन से बचाती है। दूसरी है myometrium, जो किसकी बनी है, एक तो सबसे पहली बात ये सबसे तीनों में थिक है, प्लस किसकी बनी है, स्मूथ मसल्स की बनी है, स्मूथ मसल्स की बनी है, जो कि डिलीवरी के टाइम पर जो स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन, सिकुड़ना फैलना जो होता है, स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन को झेलती है at the time of delivery. क्योंकि आपको पता है कि uterus जो कि छोटा सा 10 से 12 सेंटीमीटर का जो ऑर्गन है, ये प्रेगनेंसी के टाइम पे क्या हो जाता है, जब पूरा पूरा बच्चा डेवलप बड़ा हो जाता है तो आप देखते हैं शेप जो लेडी का होता है वो बाहर को आ जाता है, जो उसका एब्डोमेन का एरिया वो इस तरीके से क्या आता है, ये पूरा पूरा ये बाहर आ जाता है। तो जो uterus है, uterus जो है, uterus के अंदर बच्चा है तो बच्चा जैसे बढ़ता है तो uterus भी मस्कुलर ऑर्गन है, रबड़ की तरह है, जैसे रबड़ होती है इस तरह से ये बढ़ेगा। तो इसमें जो है फैलने, स्मूथ मसल्स की वजह से ये काफ़ी फैल सकता है, अपने से कई गुना गुना ज़्यादा ये बड़ा हो सकता है, कई गुना ज़्यादा बड़ा होगा तो इसकी वजह से क्या होगा, बच्चा भी धीरे धीरे बड़ा होगा तो उसको कोई प्रॉब्लम बढ़ने में नहीं होगी, क्योंकि मसल्स ही यहाँ पर इस तरह की है। तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट आती है ग्लैंडुलर, जो हमारी है endometrium, ग्लैंडुलर, ये ग्लैंडुलर लेयर है सबसे इनर वाली, अंदर वाली, यानी कि जो साइक्लिकल चेंजेस होते हैं, साइक्लिकल चेंजेस जो uterus के अंदर, फीमेल के अंदर जो मेंस्ट्रुअल साइकिल चलती है, ब्लीडिंग होती है, 28 डेज की जो साइकिल चलती है, वो सब इसी के ऊपर बेस्ड है, endometrium के ऊपर बेस्ड है। यही हर महीने यही टूट के ब्लड और म्यूकस की फॉर्म में यहाँ से बाहर आ जाती है, और इसी लेयर पे क्या होता है, जो फर्टिलाइज्ड एग है आके इम्प्लांट भी इसी पे होता है। जब एक बार प्रेगनेंसी हो जाती है तो ये वाली जो लेयर है ये हर महीने टूटती नहीं है फिर, यानी कि जो पीरियड्स है, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है, जो ब्लीडिंग है, वो ब्लीडिंग फेस यहाँ पे रुक जाता है, क्योंकि नया एग बनना बंद हो जाता है, जिसको हम आगे मेंस्ट्रुअल साइकिल वाले टॉपिक में पढ़ेंगे। तो ये थी हमारी तीन इसकी लेयर। अब देखिए जो यहाँ से आगे हम देखते हैं तो ये जो uterus हमने देखा कि ऊपर का जो एरिया है चौड़ा है, यूट्रिन फंडस कहलाता है, और नीचे का नैरो होता चला जाता है, जो कि यहाँ पर निचला एरिया क्या कहलाता है, Cervix कहलाता है। तो हम कहेंगे कि uterus ओपन इनटू Cervix, ठीक है, Cervix के अंदर खुलता है और Cervix ये एरिया, तो इस कैनाल, इस कैविटी को हम क्या कहेंगे, cervical cervical canal कहेंगे, ठीक है। इस cervical canal से होते हुए इसमें खुलेगा, जिसको क्या बोलते हैं, vagina कहेंगे, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, vagina. तो हम बोलते हैं कि cervical canal, Cervix है, Cervix के अंदर क्या है, इसकी अपनी कैनाल है, cervical canal, जो कहां पर खुली चल के, जो vagina के अंदर खुली चल के, ठीक है। cervical canal और vagina दोनों मिलके बनाती है birth canal. तो याद रखिएगा, birth canal अगर पूछ ले तो क्या है, cervical canal along with vagina is called birth canal. क्योंकि बच्चा जब बड़ा होगा तो पैदा होगा, जब जन्म होगा, उसका डिलीवरी होगी, तो यहीं से होके आएगा, इस कैनाल से होते हुए, इस vagina से होते हुए वो बाहर आएगा, ठीक है। ये चीज होती है। तो ये क्या था यहाँ तक हमारा एसेसरी डक्ट्स। अब इसके बाद में हम बात करेंगे external genitalia की। तो vagina जो आप समझते हैं, जो एक्सटर्नली फीमेल जेनिटल पार्ट में जो एक्सटर्नली जो ऑर्गन दिखाई देता, बाहर से जो हम देखते हैं, वो vagina नहीं होती। नॉर्मली में हम इसको vagina, योनि कह देते हैं, लेकिन वो एक्चुअल में external genitalia होता है जो बाहर से दिखता vulva. यानी कि vagina तो ये है, vagina तो एक ट्यूब है। Vagina जो क्या है, ये फीमेल का कॉपुलेटरी ऑर्गन है, कॉपुलेटरी ऑर्गन है फीमेल का, ऑफ फीमेल चांद, जहां पर मेल का पेनिस इंसर्ट करता है। एक तरह से यहां पर जब सीमेन गिरता है तो सीमेन यहां पर गिरा तो यहां तक देखिए, अगर देखा जाए तो ये जो है ऐसे है, पेनिस जो है वो यहाँ तक आया ऐसे, ये मान लीजिए पेनिस है इस तरह से, तो यहाँ पर क्या है, सीमेन डिस्चार्ज होता है और यहाँ से होते हुए अंदर तक चला जाता है, ये स्पर्म यहाँ पर ट्रैवल करता है, ठीक है। तो एक्चुअल में जो है ये ट्यूब के जैसा, ये ट्यूब जैसी होती है, ट्यूब लाइक ऑर्गन है, ट्यूब के जैसा है। और जिसको हम सोचते हैं vagina वो एक्चुअल में vulva होता है। यानी कि अगर मैं इसको, इसी चीज़ को अगर आप सामने से देखें, ये ऐसे है, इसको ये ऐसे है, इसको आप ऐसे देखें सामने से, तो मैं यहाँ पे बनाने की कोशिश करूँगा तो बाहर से वो इस तरह का जो एरिया जिसको आप vagina समझते हैं वो ऐसा जो ऑर्गन दिखाई देता है, ये यहाँ से ट्यूब है, ये ये वेजाइनल ओपनिंग है जो अंदर यहाँ पर ये ऐसे इस, इस वाली ट्यूब में जो जा रहा है ना, ये सामने से अगर देखते हैं तो ये अंदर की तरफ जो खुल रही है वो ये वाली ट्यूब है, इस वाले से, ठीक है। यहाँ पर यूरेथ्रा होता है जहाँ से यूरिन पास होगा और इस वाले छेद से, इस वाले पोर से पेनिस अंदर जाता है इस ट्यूब के अंदर। तो ये वाला जो एरिया जो बाहर से दिखाई देता है इसको आप vagina समझते हैं, ये vagina नहीं है, इसको हम क्या बोलते हैं, vulva कहते हैं, ठीक है, vulva कहते हैं। इसी को हम पढ़ेंगे, यही हमारा अगला टॉपिक है vulva.
देखिए सबसे लास्ट पार्ट जो है अपना Female Reproductive System में वो है vulva, जिसको फीमेल external genitalia कहते हैं। ये नॉर्मल ओवरव्यू हमने जिसका डायग्राम बनाया है, जो सामने बाहर से हमें जो दिखाई देता है फीमेल रिप्रोडक्टिव जेनिटल एरिया के आसपास, वो vulva है, जबकि vagina जो है वो अंदर वाली ट्यूब है, ठीक है, उसको हम बात करें। देखिए जैसे ओवरी थी, यहाँ तक हमने कहा कि ये जो ट्यूब है, ये ये वाला जो ट्यूब है जहाँ पे Cervix जो है ख़त्म होता है, ये Cervix ख़त्म हुआ तो ये वाली जो ट्यूब है ये vagina है, ठीक है। और बाहर से जब हम देखते हैं तो इस तरह का जो ऐसा जो एरिया दिखाई देता है वो एरिया हमने यहाँ पे ये बनाया, ठीक है, ये वाला एरिया। तो ये जो बाहर से जो दिखाई दे रहा है इसको बोलते हैं हम vulva. तो ये जो यहाँ पर बनाया हम, ठीक है। अब इसको देखते हैं आराम से। देखिए External genitalia में ये जो vulva है यहाँ पर सबसे पहले ये देखिए नॉर्मल जो दिखाई दे रहा है बाहर से, ये एनस है, आप पोजीशन देख लिए पहले, ये एनस है और ये वो पार्ट है जो हमें पढ़ना है अभी। इसके ऊपर का एरिया यानी कि एब्डोमेन में जो एरिया है, ठीक है, एब्डोमेन है जो हमारा, उसमें सबसे नीचे का जो पोर्शन है जहाँ पे हेयर ग्रोथ होती है उस एरिया के आसपास, जेनिटल एरिया के आसपास, वो थोड़ा सा यहाँ पर फ्लैशी कुशन लाइक होता है, तो उस एरिया को बोलते हैं mons pubis. यहाँ पर हेयर प्रेजेंट होते हैं, ये जो बना रखा है ये हेयर है, ये mons pubis है, ये कैसा है, ये कुशन लाइक, गद्दे के जैसा, यहाँ पर फैटी टिश्यू होते हैं काफ़ी। उसके बाद दूसरा जो हमारा आता है, ये जो यहाँ पर ये स्किन फोल्ड होता है, ऐसे मतलब क्या है कि ढका ऐसा स्किन फोल्ड है। सबसे पहला जो स्किन फोल्ड आएगा उसको हम साइड, ऐसे स्किन फोल्ड है ऐसे, तो उसको सबसे पहले हटाया ऐसे, तो वो वाला जो स्किन फोल्ड है सबसे पहला, ये क्या आएगा हमारा, ये कहलाता है labia majora, ठीक है। ये किसका, ये फैटी टिश्यू का बना होता है, थोड़ा मोटी सी इसकी स्किन होती है, और जैसे ये ऐसे हैं तो इसके बाहर की तरफ जो है हेयर्स होते हैं, स्वेट ग्लैंड्स होती है पसीने वाली, और जो है सबेशियस ग्लैंड बाहर की तरफ, लेकिन अंदर की तरफ जो है ये इसमें म्यूकस चिपचिपा सा रहता है, यहाँ पर अंदर की साइड में हेयर नहीं होते। तो हम बोल सकते हैं कि इसका जो आउटर सरफेस है, आउटर सरफेस कैसा है, आउटर सरफेस पर हेयर है, प्लस स्वेट ग्लैंड्स हैं, प्लस सबेशियस, ठीक है, सबेशियस मतलब ऑयल ग्लैंड्स, सबेशियस मतलब ऑयल ग्लैंड्स यहाँ पर पाई जाती है बाहर वाले पर। ये ये ऐसे है फोल्ड, तो बाहर वाले की तरफ है, इसको ऐसे हटाएंगे, अंदर वाला जो है हेयरलेस होता है, कोई यहाँ पर इस तरह की स्वेट ग्लैंड नहीं होती। उसके बाद इसको ऐसे हटाया, हटाने के बाद में हमें दूसरा स्किन फोल्ड मिलता है, ठीक है, ये इधर से भी है, इधर से भी, इसको हटाया तो हटाने के बाद में अगला स्किन फोल्ड आता है अपना, एक इधर से एक इधर से। ये वाला जो बना रखा है यहाँ पे, ये बनाने की कोशिश की यहाँ, ये वाला कहलाता है, छोटा है, इसको बोलते हैं labia Minora, छोटा, ठीक है। ये भी दो हैं, एक इधर एक इधर, ठीक है, दो स्किन फोल्ड है ये भी।
ये दो स्किन फोल्ड्स हैं, ठीक। इसके ना तो बाहर की तरफ ना अंदर की तरफ कोई भी हेयर्स नहीं होते, हेयर बस यहाँ की साइड है, यहाँ पर नहीं है। अब ये जो चैम्बर अंदर का दिखाई देता है, ये जो पूरा पूरा अंदर का चैम्बर दिखाई देगा, इस चैम्बर को हम बोलते हैं कि इस अंदर वाले चैम्बर को पूरे को इसको बोलते हैं वेस्टिब्यूल, वेस्टिब्यूल बोलते हैं। जिसमें ऊपर की तरफ ये छेद दिखाई दे रहा है, इसको कहा जाता है यूरेथ्रल ऑरिफिस, या सिंपल लिखें यूरेथ्रल ओपनिंग, जहां से यूरिन पास होगा। यहां से क्या निकलेगा, फीमेल जो है यूरिन पास करती है यहाँ से। और इसके नीचे की तरफ जो हम दिखाई दे रहा है ये वाली जो ओपनिंग है, इसको बोलते हैं वेजाइनल ओपनिंग या वेजाइनल ऑरिफिस। सिंपल लिखे तो वेजाइनल ओपनिंग, ठीक, जहां से पेनिस इंसर्ट होता है, जहां से बच्चा बाहर आएगा, वो ये वाली ओपनिंग है। फीमेल के अंदर हमें यहाँ पता लगा कि यूरेथ्रा यानी यूरिन के लिए अलग ओपनिंग है, ठीक है, और इंटरकोर्स के लिए, ठीक है, जो जेनिटल ऑर्गन है वो, वो ओपनिंग है वो अलग है। जबकि मेल के अंदर दोनों एक ही था, यूरेथ्रा और सीमन के लिए एक सिंगल थी, यूरोजेनिटल ट्रैक्ट था वहां पर, यहाँ पर दो अलग अलग है, ठीक। अब यहाँ पर हम देखते हैं तो यहाँ पर इसके ऊपर एक बहुत पतली सी झिल्ली पाई जाती है, बहुत पतली थिन मेम्ब्रेन, म्यूकस के जैसी बस मेम्ब्रेन पाई जाती है, जिसको बोलते हैं hymen. इस बार नीट के अंदर भी एग्जाम में जो है, नीट एग्जाम में hymen से क्वेश्चन पूछा गया। अभी जो hymen है बहुत पतला होता है, जनरली बोलते हैं, जनरली ये इतना पतला होता है कि नॉर्मल फिजिकल एक्टिविटी करते हुए, साइकिल वाइकिल चलाते हुए भी ये टूट जाता है यहाँ से, ठीक है, हल्का ब्लड भी आता है जब ये टूटता है। और जब पहली बार इंटरकोर्स होता है, नॉर्मल भाषा में बोले कि सेक्स होता है, पेनिस यहाँ से जब इंसर्ट करता है तो ये टूट जाता है, हल्का ब्लड आता है, ठीक। और इसको जो है नॉर्मल आसपास कल्चर में, किसी किसी कल्चर में क्या है, मोस्टली इसको वर्जिनिटी का सिंबल मानते हैं कि अगर ये प्रेजेंट है तो इसका मतलब फीमेल वर्जिन है। वर्जिन का मतलब क्या हुआ कि जिसने पहले कभी सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं किया। जनरली क्या बोलते हैं कि जैसे शादी हुई और पहले फर्स्ट नाइट पे क्या करते हैं, अगर यहाँ से ये फटा है, टूटा है, ब्लड आया है, तो क्या मानते हैं, वर्जिन है, उसको उसके करेक्टर के थ्रू जोड़ देते हैं, करेक्टर के साथ जोड़ देते हैं, जो कि गलत है। क्यों है गलत? क्योंकि ये अगर फर्स्ट पहली बार अगर इंटरकोर्स होता है तब अगर ये टूट जाती है, ब्लड आता है बाहर, तो इसके अलावा ये जो एक्टिव पार्टिसिपेशन होता है स्पोर्ट्स के अंदर, दौड़ते हैं, स्ट्रेचिंग होती है, साइकिलिंग चल साइकिल चलाते हैं तो घुड़सवारी होती है तो उसमें भी ये टूट जाता है। यहाँ तक कि साफ सफाई, जो वेजाइनल टेम्पन साफ सफाई जब करते हैं उसमें भी ये टूट सकता है, ठीक है। तो इसलिए क्या कहा कह सकते हैं कि सेक्स, ये वर्जिनिटी का प्योर इंडिकेटर, ट्रू साइन नहीं है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि सेक्स करने के बाद, पेनिस इंसर्ट होने के बाद, सेक्सुअल इंटरकोर्स करने के बाद भी ये जो का तो रह जाता है, ये टूटता नहीं है। तो फिर कैसे कह सकते हैं कि भाई ये नॉर्मल साइकिलिंग वगैरह, नॉर्मल फिजिकल एक्टिविटी करते हुए टूट जाता है और कभी-कभी सेक्सुअल इंटरकोर्स करने के बाद भी रह जाता है। तो इसका मतलब क्या है कि hymen, the presence और absence of hymen is not the true indicator of virginity. Virginity का साइन नहीं है, यहां से क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। अब यहां पर देखते हैं तो यहां पर ऊपर की तरफ ये जो फोल्ड मिलते हैं, ठीक है। और एक चीज और बता दूं मैं आपको, जो labia majora है ये ह्यूमन में स्क्रोटम के जैसा, यानी किसके, होमोलोगस टू स्क्रोटम। जैसे एवोल्यूशन के टाइम पर अगर देखा जाए, मेल के अंदर जो पार्ट स्क्रोटम बना है वही पार्ट फीमेल में क्या है, labia majora है, ठीक। ऐसे ही हम बात करते हैं कि यहाँ पर ये ऊपर का जो ये, ये फोल्ड है आपस में जुड़ के ऊपर क्या करते हैं कि ये इरेक्टाइल एक छोटी सी बॉडी बनाते हैं जिसको बोलते हैं Clitoris, ठीक है, Clitoris. ये भी इरेक्टाइल है। सेक्सुअल एक्साइटमेंट के टाइम पर ये थोड़ा क्या हो जाता है, इरेक्शन आ जाती है इसमें, और इसमें भी सेम वही टिश्यूज पाए गए जैसे कॉर्पोरा कैवर्नोसा और कॉर्पोरा स्पॉन्जियोसम जो पेनिस में पाए जाते हैं। तो इसको भी क्या बोलते हैं, इसको अनडेवलप्ड, अनडेवलप्ड फीमेल पेनिस आप कह सकते हैं। हालांकि पेनिस फीमेल में नहीं होता, लेकिन ये क्या है, अनडेवलप्ड फीमेल पेनिस इसको कह सकते हैं, डेवलप नहीं हुआ है, ठीक है। जो टिश्यू मेल के अंदर पेनिस बनाया वहां पर वही टिश्यू Clitoris बनाया। जैसे मेल के अंदर जो, आ, आगे का जो ग्लैंस पेनिस था वो बहुत सेंसिटिव पार्ट है, ऐसे ही यहां पर भी सेंसिटिव पार्ट कौन है, Clitoris है। यानी कि मेल को जो एक सेटिस्फेक्शन मिलता है वो क्लिट, अ, ग्लैंस पेनिस के थ्रू मिलता है, ऐसे ही फीमेल को जो सेटिस्फेक्शन मिलेगा वो Clitoris से मिलता है, ना कि पेनिट्रेशन से। जो मेल पेनिट्रेट करता है पेनिस को यहाँ से, अ, वेजाइनल ओपनिंग से, उससे उसको सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता, सेटिस्फेक्शन मिलता है Clitoris से। और इस टाइम पर सेक्सुअल एक्साइटमेंट के टाइम पर ही यहाँ पर क्या होती है, ये कुछ ग्लैंड्स हैं यहाँ पर दोनों साइड में, इस इधर की साइड में, इधर की साइड में, यहाँ पे ओपनिंग खुलती है ग्लैंड, ठीक है। इन ओपनिंग को हम क्या बोलते हैं, इन ग्लैंड्स को बोलते हैं Bartholin ग्लैंड।
बार्थोलिन ग्लैंड ये क्या करती हैं? अच्छा, बार्थोलिन ग्लैंड कैसे अगर हम बता लें कि जैसे मेल के अंदर काउपर्स ग्लैंड थी, ऐसे यहाँ पर बार्थोलिन ग्लैंड्स है। काउपर ग्लैंड जो है एल्कलाइन सीक्रेशन करती हैं, जिससे कि जो पाथ है, जो पेनिस में जो यूरेथ्रा है, पाथ जो एसिडिक है वो न्यूट्रल हो जाए। ऐसे ही ये चैम्बर, क्योंकि इस चैम्बर में यूरिन्स बाहर निकले, जाहिर सी बात है यूरिन इसको भी एसिडिक बना सकता है पूरे को, तो इस एरिया में सेक्सुअल एक्साइटमेंट के टाइम पर बार्थोलिन ग्लैंड यहाँ पर सीक्रेशन कर देती है, ठीक है, जिसकी वजह से जो है हल्का हल्का सा जो फ्लूइड है यहाँ से इस एरिया के आसपास जो है सेक्सुअल एक्साइटमेंट के टाइम, सेक्सुअल इंटरकोर्स के टाइम पर यहाँ पर दिखाई देता है। जब मेल फीमेल एक्साइटेड हो जाती है तो यहाँ सर बार्थोलिन ग्लैंड्स जो है सीक्रेशन यहाँ से आ जाता है और इस एरिया को लुब्रिकेट करने का काम ये करती है और पेनिस का इंसर्शन भी काफ़ी ईजिली यहाँ पर हो जाता है इसके। तो ये एक तरह से क्या लुब्रिकेशन का काम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से हमने देखा, और यहाँ पर देखिए ये नीचे क्या है, ये एनस है जिससे सॉलिड वेस्ट बाहर निकलता है, और ये जो ये vulva और एनस के जो बीच का एरिया है, इस एरिया को बोलते हैं पेरिनियम, इसको पेरिनियम बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने देखा कि जो मेन पार्ट हमारे external genitalia वो है mons pubis, labia majora, labia minora, vaginal opening अपनी, ठीक है, उसके बाद ये हमारा hymen, ठीक है, और ये Clitoris. ये हमने यहाँ पर पढ़े इसके। होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आया हो। कोई डाउट हो, कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो आप कमेंट करें। इसके बाद में आप सोचोगे कि मैमरी ग्लैंड्स जो ब्रेस्ट है वो रह रहा है, तो वो इससे अलग हम पढ़ेंगे, ठीक है। ये मेन जो हमने जेनिटल एरिया वाला पोर्शन पढ़ा, बर्थ के बाद में जो बच्चे को जो चाइल्ड केयर, जो मिल्क पिलाया जाएगा उसके लिए क्या है, ब्रेस्ट का स्ट्रक्चर हमें पढ़ना पड़ेगा, उसको हम अलग से पढ़ेंगे। इस वीडियो में इतना ही। इसके नोट्स अगर आपको चाहिए तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आपको हैंड रिटन नोट्स इस टॉपिक के, इस लेक्चर के मिल जाएंगे। Thank you.